तो यार आज के इस वीडियो में बात करने वाले है पर्सेंटाइल और पर्सेंटेज में क्या डिफरेंस है तो जो काफी सुदेंस होते हैं जो कन्फूजन में रहते हैं पर्सेंटेज क्या है और पर्सेंटेज क्या है तो चलो यार स्टाट कर लेते हैं तो जैको सबसे पहले लिए में बाद करता हूं percentage की, देखो percentage क्या होता है, percentage तुम्हारा आता है out of total marks, कि तुम्हारा paper कितने total marks का था और तुमने कितना obtain किया, उसके basis पर तुम्हारा आता है percentage, अगर तुमसे percentile की बाद करता हूं, तो percentile आता है total number of students के basis पर, कि उस exam में कितने total number of students हैं जिन्होंने appear किया हुआ है तो जो बच्चे appear करते हैं उनके wishes पे percentile आता है और percentile indicate करता है कि कितने students तुमसे पीछे हैं अगर किसी बच्चे का percentile जितना जादा है तो यह उसका मतलब वो उतना ही आंगे है और उससे पीछे वाले बच्चे बहुत जादा है तो percentile जादा होना तुमाई लिए best है और तुमको कोई भी confusion regarding this तो यह नीचे तुम comment बॉक से पूश सकते हो and thanks for watching this video